दोस्तों, बहुत बार ऐसा होता है कि हमें कभी-कभी कोई सामान को कुरियर करना होता है, parcel भिजवाना होता है। एग्जाम्पल मान के चलो मेरे पास ये फ़ोन है और मुझे ये फ़ोन अपने गांव तक भिजवाना है और मैं गुड़गांव दिल्ली में जॉब करता हूं। अब मैं इसको कैसे भिजवाऊं? मेरे पास दो ही तरीके हैं। एक तरीका है कि अभी मैं किसी के थ्रू इसको भिजवाऊँ, यानी कि कोई अगर जा रहा है मेरे घर पर तो उसके देकर मैं इसको भिजवा सकता हूँ। और दूसरा तरीका ये है कि आप कुरियर के थ्रू बहुत आसानी से इसको भिजवा सकते हैं। और दोस्तों, आज कुल मिलाकर हम इस वीडियो में ये सीखने वाले हैं कि कैसे आप किसी भी सामान को कहीं भी और कभी भी भेज सकते हैं बहुत आसान तरीके से। यहाँ पर जो है इंडियन पोस्ट यानी कि भारतीय डाक के थ्रू आप कैसे सामान कहीं भी और कभी भी भिजवा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर इसके अलावा प्राइवेट सर्विस तो बहुत सारी कंपनी देती है, बट जो इंडियन पोस्ट है यानी कि भारतीय डाक है वो हर जगह अवेलेबल है। आप अगर गांव की बात करें, शहर की बात करें, छोटे कस्बे की बात करें तो हर जगह आपको भारतीय डाक देखने को मिल जाएगा। और आपको कैसे इसके लिए आपको क्या-क्या चार्जेस लगने वाले हैं और आपको किस तरीके से इसको भिजवाना है, इस वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आप समझ पाएंगे। हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम नवीन है और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar Tech. दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको हमारी तरफ से ऐसे इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो का अपडेट मिले सबसे पहले। और दोस्तों, सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है। तो चलिए दोस्तों, सीख लेते हैं। अब दोस्तों, मानकर चलो मेरे पास एक मांस का पैकेट है और इसको मुझे अपने गांव में भिजवाना है। तो अभी देखिएगा, मेरे पास इस साइज़ के हिसाब से एक लिफाफा है जो कि आप या तो घर पे बना सकते हैं या फिर आप जो भी सामान को भेज रहे हैं उसके हिसाब से एक लिफाफा तैयार कर देंगे, या फिर आप इसको बुक स्टोर से आसानी से दो तीन रुपए में ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर आप ध्यान से समझने वाली बात है कि इसको जो है इसको फिल kaise karte hain, यानी कि इस पे address पता कैसे भरते हैं। यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, जिसको भी आप सामान भेज रहे हो उसके सामने आएगा इस तरीके से टू लिखा हुआ है। टू यानी कि जहाँ पर आप भेज रहे हो सबसे पहले उसका नाम आएगा। अगर आप किसी कंपनी में भेज रहे हो तो कंपनी का नाम आएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हाउस नंबर आएगा, उसके बाद गांव का या फिर सिटी का नाम आएगा, शहर का नाम है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको Post office लिख देना है और यहाँ पर आपको अपने एरिया का पिन कोड नंबर ज़रूर लिखना है, क्योंकि जब तक आप पिन कोड नंबर नहीं लिखेंगे तब तक आपका सामान सही जगह नहीं पहुंचेगा। तो अगर आपको पिन कोड नंबर नहीं पता तो आप अपने क्षेत्र का, अपने एरिया का जो है नाम डालेंगे गूगल पर और आगे लिखेंगे पिन कोड, तो आपका पिन कोड नंबर आ जाएगा। या फिर आप अपने आधार कार्ड के पीछे भी देख सकते हैं, आपके address का आपके आधार कार्ड पर लिखा रहेगा पिन कोड। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर ज़रूर डालना है ताकि जब भी आपके घर पर सामान आए उससे पहले Post office से आपको फ़ोन आ जाए कि आपका सामान यहाँ पर पहुँच चुका है।
अब इस साइड में अगर हम आएंगे बाएं साइड में तो देखिएगा जो भी यहाँ पर आप address लिखेंगे फ्रॉम करके लिखेंगे, फ्रॉम मतलब कहाँ से ये आया है। तो यहाँ पर आपको जो भी भिजवाने वाला है उनका नाम आता है और जिसका भी नाम है, कंपनी का नाम है तो कंपनी का नाम लिखेंगे, पिन कोड नंबर, और यानी कि सेम टू सेम आएगा। बस फ़र्क इतना है कि जो भेजने वाला है उसके सामने फ्रॉम आएगा लिखा हुआ है और जिसको भेज रहे हैं उस पर टू आएगा, ठीक है। अभी ये तो हमने यहाँ पर जो है यहाँ पर address फिल कर लिया है। अभी दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपको इस तरीके से इसको पैक करना है और जैसे आप पैक करेंगे सबसे पहले आपको क्या करना है, पैक करने के बाद आपको यहाँ पर इसको सबसे पहले लॉक करना है, ठीक है। या तो आप इसको स्टेपल कर सकते हैं या किसी चीज़ से आप चिपका देंगे इसको गम से, ठीक है, इसको चिपका देंगे। तो उसके बाद आपको जाना है Post office पर, जो आपका घर के आसपास Post office रहेगा और उस पर आपको इसको देना है। और दोस्तों अब आपको कहीं ना कहीं कन्फ्यूज़न रहेगा कि इसका जो चार्ज है वो क्या रहेगा, यानी कि जो इसको भेजने का खर्चा वो कितना आएगा। चलिए उसको समझ लेते हैं। दोस्तों कुरियर का जो चार्ज है, फीस है, उसके पहले हम ये समझ लेते हैं कि जो आपके घर के आसपास Post office है तो उसको आपको कैसे चेक करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको लिखना है, गूगल क्रोम पर ओपन करना है, आपको गूगल पर सर्च करना है फाइंड Indian Post, और जैसे सर्च करेंगे यहाँ पर आएगा लोकेट Indian Post office, आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर देखिएगा, अगर आपको Post office नहीं पता कि आपके घर के आसपास कहाँ पर Post office है, आपको address चाहिए, तो यहाँ पर ये पेज खुलकर आएगा। आपको यहाँ पर सबसे पहले अपना जो है स्टेट यानी कि राज्य सेलेक्ट करना है। जैसे मैं यहाँ पर उत्तराखंड कर लेता हूँ। उसके बाद आपको सिटी या डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पर सेलेक्ट करना है। चलिए हम यहाँ पर सबसे पहले जो है अपनी डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पर जो भी क्वेश्चन आंसर रहेगा इसको आप यहाँ पर आंसर दे देंगे। अगर आप चाहो यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं और ये चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको दोबारा से चेंज भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर जो है कैप्चा हम इसको फिलअप कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। फिलअप करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है और सर्च करते ही यहाँ पर देखेंगे कि जो भी आपकी सिटी में, जो आपकी आपकी नियर बाई में जो भी आपका ऑफिस रहेगा Post office, आप यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले कि आपके घर के आसपास कौन सा Post office नज़दीक पड़ेगा। ये सारे address यहाँ पर आपको दिख जाएंगे। जैसे यहाँ पर देखिएगा कि आपका ऑफिस टाइप क्या है, लोकेशन आपको दिख जाएगा, सारे की सारी डिटेल दिख जाएगी और यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर भी दिख जाएगा, ठीक है दोस्तों। अभी हमें ये पता चल चुका है कि हमारे घर के आसपास में कौन सा Post office है। अभी हमें वहाँ पर जाना है तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले जब जाएंगे तो आपको चार्ज पता होना चाहिए। तो आप यहाँ पर गूगल पर सर्च करेंगे डोमेस्टिक Speed Post charges और सर्च करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा डोमेस्टिक Speed Post. डोमेस्टिक का मतलब होता है दोस्तों कि ऑल इंडिया में कहीं पर भी आप भेज सकते हो, ठीक है। और इंटरनेशनल का मतलब होता है कि इंडिया से बाहर भेज सकते हो। तो अभी हमें डोमेस्टिक स्पीड पोस्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिएगा कुछ इस तरीके से आएगा। तो यहाँ पर देखिएगा इंश्योरेंस, अगर आपका माल डैमेज होता है, खोता है, तो आपको इंश्योरेंस मिलेगा एक लाख रुपए तक का। यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा हुआ है।
और यहाँ पर बहुत सारी फैसिलिटी है। तो इसके बाद देखिएगा यहाँ पर लिखा हुआ है टैरिफ, तो आपको यहाँ पर टैरिफ पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिएगा अगर आपके सामान का जो वेट है वो 50 ग्राम से कम है, ठीक है, तो आप अगर लोकल में भेज रहे हैं, यानी कि अगर आप एक छोटी सिटी से 10 15 20 किलोमीटर भेज रहे हो तो 15 रुपये चार्ज लगता है। और अगर आप यहाँ पर जो है 200 किलोमीटर तक के जो है डिस्टेंस में भेज रहे हो, यहाँ पर देखिएगा 200 किलोमीटर तक के डिस्टेंस में भेज रहे हो, दूरी में भेज रहे हो, तो आप यहाँ पर 35 रुपये आपको देने पड़ेंगे। अगर 201 से लेकर और 1000 किलोमीटर दूरी पर आप भेजते हो तो आपको 35 रुपये देने पड़ेंगे। और यहाँ पर अब 1001 से लेकर 2000 तक भेजते हो तो 35 रुपये ही देने पड़ेंगे। इसके अलावा यहाँ पर वेट अगर बढ़ता है आपके सामान का तो उसके हिसाब से यहाँ पर आपसे पैसे लिए जाते हैं। अब मान के चलो कि आपका जो है सामान का वेट है 400 ग्राम, तो आपको यहाँ पर देना पड़ेगा इसका, यानी कि 201 ग्राम से लेकर 500 ग्राम के बीच में जो चार्ज रहेगा वो ये चार्जेस हैं। तो आप यहाँ पर देखिएगा ये बहुत कम चार्जेस है दोस्तों, क्योंकि स्पीड पोस्ट में सबसे कम चार्जेस हैं। इसके अलावा बाकी अगर अदर प्राइवेट कंपनी से भिजवाओगे तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा चार्ज लगते हैं। और दोस्तों जब आप इसको Post office में लेके जाओगे तो आपको सबसे पहले उनको ये बोलना है कि सर मुझे इसको स्पीड पोस्ट करना है इस address पे, तो वहाँ पर आपको पेमेंट करनी है। और उसके बाद पेमेंट जब आप करेंगे वहाँ पर आपको एक डॉकेट नंबर मिलेगा जिसको बोलते हैं ट्रैकिंग नंबर, ठीक है। अब उसको आपको ट्रैक कैसे करना है, जब आपको डॉकेट नंबर मिलेगा, जब आप अपना parcel उनको दे देंगे तो उसके बाद आपको ट्रैक भी करना होता है। जो आपको ट्रैकिंग नंबर मिलता है उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल आपको लिखना अपने फ़ोन के ब्राउज़र पर आपको लिखना है स्पीड पोस्ट, आपको ट्रैकिंग इस तरीके से लिखना है। ट्रैकिंग लिखेंगे तो आप यहाँ पर दिखेगा ट्रैक यहाँ पर आपको दिखेगा और आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही जो आपको ट्रैकिंग नंबर मिलेगा ना उसको आपको यहाँ पर डालना है। और जैसे आप यहाँ पर डालेंगे उसके बाद यहाँ पर जो आपको कैप्चा ये वाला जो है यहाँ पर डालना है। उसके बाद आपको सर्च करना है और जो भी आपका डिटेल्स रहेगा आपको सारे की सारे दिख जाएगी कि जो आपने सामान भिजवाया है अभी कहाँ पर पहुँचा है, डिलीवर हुआ है। डिलीवर का मतलब होता है कि जिनको आपने सामान भिजवाया था उनको मिला या नहीं मिला। तो दोस्तों इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से एक जगह से दूसरी जगह पर सामान आसानी से भिजवा सकते हो।
I hope दोस्तों आप किसी भी सामान को कहीं भी और कभी भी कैसे भिजवाना है इंडियन पोस्ट के थ्रू। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों को इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों अगर आपका कोई सवाल है या फिर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, या फिर आप मुझे जल्दी रिप्लाई अगर चाहते हैं तो आप डायरेक्टली मुझे Facebook इंस्टाग्राम पर मैसेज कर दीजिएगा। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी मिलते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और नए वीडियो के साथ में। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। So thank you, bye bye दोस्तों।